Bihar Bhajpa के अध्यक्ष नित्यानंद राय ने ताल ठोक दी है। Ujiyarpur से सांसद हैं और Ujiyarpur से एक बार फिर से चुनाव लड़ने के लिए मुखर होकर बोल दिया है। हालांकि पार्टी के उनके लिए कुछ और ही प्लान्स थे, मगर नित्यानंद राय ने पार्टी के इन प्लान्स को दरकिनार करते हुए ताल ठोक दिया है और कहा है कि Ujiyarpur से तेजस्वी यादव मेरे खिलाफ चुनाव लड़कर जीत कर दिखा दे। यह पूरा वाकया शुरू कैसे हुआ वो हम आपको बताते हैं। Ujiyarpur लोकसभा क्षेत्र से उपेंद्र कुशवाहा ने अपनी मंशा जताई थी चुनाव लड़ने की। यह बात जब वहां के पत्रकारों ने नित्यानंद राय से पूछा कि कुशवाहा यहां से चुनाव लड़ना चाहते हैं महागठबंधन की सीट पर, आपके पुराने साथी रहे हैं, आपके साथ बहुत दिनों तक काम किया है और अब एकाएक आपके खिलाफ हो गए हैं, आप ही के खिलाफ चुनाव लड़ने की तैयारी में भी हैं, क्या कहना चाहिएगा? तो इस पर दावा करते हुए उन्होंने कहा कुशवाहा की जमानत जब्त करा दूंगा और अगर दम हो तो तेजस्वी यादव मेरे खिलाफ चुनाव लड़ने Ujiyarpur से, औकात समझ में आ जाएगी। अब हम आपको बताते हैं कि ये उन्होंने बोला क्यों। दरअसल उनको अपनी ही पार्टी से विधानसभा के लिए फील्ड किया जा रहा था। पार्टी के bihar के अध्यक्ष हैं, bihar में चुनाव होने हैं। Bihar चुनाव भाजपा के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। दो हज़ार उन्नीस में जहां भाजपा की साख दांव पर है, वहीं दो हज़ार बीस में फिर से एक बार नाक की लड़ाई है bihar में भाजपा के लिए। ऐसे में और इंपॉर्टेंट होता है भाजपा के लिए तब जब नीतीश कुमार भाजपा के साथ हैं। ऐसे में अगर bihar हार जाते हैं तो सब कुछ हार जाएंगे। इसीलिए प्रदेश अध्यक्ष नित्यानंद राय को भाजपा विधानसभा लड़ाना चाहती थी और हो सकता है आने वाले समय में सी एम कैंडिडेट के तौर पर भी प्रोजेक्ट कर सकती है। मगर इन सभी दावों पर, इन सभी स्ट्रैटेजीज पर पानी फेरते हुए नित्यानंद राय ने एक बार फिर से ताल ठोक दिया है। Ujiyarpur के सांसद भी हैं और Ujiyarpur में उनकी चलती है और कह रहे हैं कि अगर कुशवाहा की हैसियत है तो वो चुनाव लड़े, मगर मैं तो आग्रह करूंगा कि तेजस्वी यादव मेरे खिलाफ चुनाव लड़ें और चुनाव लड़कर जीत कर दिखाएं। अगर चुनाव लड़ते हैं तो यह दावा किया है नित्यानंद ने कि जमानत जब्त करा देंगे। अब देखना इंटरेस्टिंग है कि पार्टी से अलग हटके नित्यानंद राय चुनाव लड़ने की तैयारी में है और तेजस्वी यादव को ताल ठोक के कह दिया है, चैलेंज कर दिया है कि आइए मेरे खिलाफ चुनाव लड़िए। क्या आने वाले समय में वाकई bihar की जनता को ये चुनाव मुठभेड़ लड़ाई देखने को मिलेगी? बने रहे news bihar पर, खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। धन्यवाद।
हमारे Facebook पेज को लाइक करें, Twitter पर फॉलो करें news bihar live और साथ ही साथ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।